स्वाभिमानी शेतकरी संगठन की मांग, जबरन वसूली बंद करो, खेतों में फसल की कटाई और थ्रेसिंग शुरू हो गई है, लेकिन फिर भी धान खरीदी केंद्रों की संख्या बढ़ाई जाए और पूरे केंद्रों पर भार का डिजिटलीकरण किया जाए।
इस संबंध में कलेक्टर को बयान दिया गया है। खेत की खड़ी फसलें एफिडस, थ्रिप्स और विविल्स जैसे रोगों से प्रभावित थी। बलिराजा के खेत की उपज कम हो गई। साथ ही सरकार का अनाज खरीद केंद्र शुरू नहीं होने से किसानों को भुखमरी का सामना करना पड़ रहा है। बलिराजा को बची हुई थ्रेस्ड फसल को खुले आसमान के नीचे किसान के खेत में रखना है। बेमौसम और बेमौसम बारिश से किसानों को काफी नुकसान होने की संभावना है। मांग है कि बलिराजा को संकट से बचाने के लिए तत्काल एक सरकारी अनाज खरीद केंद्र शुरू किया जाए और राज्य सरकार द्वारा संचालित ई पैग पेरा पंजीकरण के तहत किसानों का अनाज व्यवस्थित तरीके से उठाया जाए और पूरे केंद्र का वजन डिजिटाइज किया जाए। अधिकतर केंद्रों पर किसानों से तुला माप के भार को लेकर सात से आठ किलो धान प्रति क्विंटल अधिक तोला जाता है। इससे किसानों को काफी नुकसान होता है। प्रत्येक अनाज उपार्जन केंद्र पर बाटों की कंप्यूटरीकृत रसीद दी जानी चाहिए। हालांकि जिले में बेसिक धान खरीद केंद्र शुरू हो गया है, लेकिन धान अभी भी गीला है। अतिरिक्त अनाज इसी कारण से गिना जाता है, क्योंकि कभी पाँच तो कभी दस किलो धान प्रति क्विंटल अधिक गिना जाता है। यह बलिराजा को सीधा झटका है। संगठन ने रंगदारी रोकने की भी मांग की है। बयान में यह भी कहा गया है कि धान खरीदी केंद्रों की लूट को रोका जाएगा। मांग पूरी नहीं होने पर स्वाभिमानी शेतकारी संगठन जिला विपणन अधिकारी राकेश चोपड़ा के कार्यालय में धरना प्रदर्शन करेगा। पवनी से BCN news के लिए प्रदीप गाड़गे की रिपोर्ट।